प्यारे बच्चों को मेरा नमस्कार। mk education chenal में आपका स्वागत है। आइए बच्चों, आज हम आपके लिए एक नया पाठ लेकर, नया अध्याय लेकर आए हैं। पाठ हमारा दूसरा है, पर्यावरण अध्ययन का यह महत्वपूर्ण पाठ है जो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, हेल्पफुल होने वाला है। बच्चों, आपको एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका मिल चुकी है, तो आज हम पर्यावरण अध्ययन के पाठ दो पे कार्य करेंगे। तो वीडियो में शुरू से लेके अंत तक बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। वीडियो को रोककर या पुश करके आप समस्त प्रश्नों के उत्तरों को एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका में ऐड कर सकते हैं। तो एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका कक्षा तीसरी पर्यावरण अध्ययन की यह पुस्तिका है। पेज नंबर हमारा अस्सी, इस पे कार्य करेंगे। फिर हम आगे के वीडियो में हम समस्त पाठों का भी अध्ययन एक एक करके करेंगे। तो पाठ दो हमारा दिया है पौधों की परी। पाठ दो पौधों की परी, पेज नंबर हमारा दिया है अस्सी नंबर का, इस पे हम कार्य करते हैं। अभ्यास पहला देखते हैं। पहला प्रश्न है, ऐसे पांच पत्तों के नाम लिखिए जिनको मसलने पर गंध आती है। तो नीम, जामुन, नींबू, जाम, आम, इनको मसलने पे गंध आती है। प्रश्न नंबर दूसरा, पेड़ पौधों से हमें क्या मिलता है? तो फल, फूल और जीवन मिलता है। तीसरा है, पत्तों के रंग कितने प्रकार के होते हैं? तो पत्तों के रंग अनेक प्रकार के हो सकते हैं, हरा हो सकता है, पीला हो सकता है। <coughs> आप लिख लीजिए, यहाँ पे इसका थोड़ा उत्तर मिस हो गया है हमसे। प्रश्न नंबर चौथा है, छुपन छुपाई खेलते समय आप कौन कौन से पेड़ के पीछे आसानी से छिप सकते हैं और उनके नाम बताइए। तो बरगद के पीछे छुप सकते हैं, पीपल के पीछे, आम के पीछे भी हम छुप सकते हैं। प्रश्न नंबर पांचवा, चित्र में जैसे पत्ते दिखे दिखाई दे रहे हैं, क्या आप उनके नाम बता सकते हैं? तो हमने लिखा है धनिया दिखाई दे रही है हमें, फिर आम दिखाई दे रहा है, कमल का, फिर नारियल का, और जो नहीं देखा तो उसके सामने हमने लिखा कि नहीं देखा। फिर अस्सी नंबर का पेज हमारा कंप्लीट होता है। वीडियो को रोककर पुश करके या बच्चों आप इनके उत्तरों को ऐड कर लीजिए। आइए चित्र को देखकर बताइए, मोटे तने वाला पौधा दिखाई दे रहा है, फिर पतले तने वाला, <coughs> खुरदरे तने वाला और फिर चिकने तने वाला पेड़ हमें दिखाई दे रहा है। अब देखते हैं मोटे तने वाले पेड़ों के नाम बताइए। तो बरगद, पीपल, आम और जामुन हो गया। इसी प्रकार प्रश्न नंबर सातवां है, चित्र में दिए गए उस पेड़ का नाम लिखिए जिसकी जड़ पकड़ कर आप झूला झूलते थे। तो ये हो गया बरगद का वृक्ष। आठवां है, पेड़ के भागों के नाम बताइए। तो पेड़ के भाग तना, पत्तियां, जड़, शाखाएं आदि होती हैं। पेज नंबर इक्यासी कंप्लीट होता है। बयासी नंबर के पेज पे आते हैं। चित्रों को ध्यान से देखिए और फिलअप कीजिए उत्तर। पहला है, पौधा जिसका तना कैसा है? पतला होता है।
जिसकी ऊंचाई कम होती है यह पौधा कहलाता है। जैसे इसका नाम हमने यहाँ पे मेहंदी लिख दिया है। तो इसका तना पतला होता है, इसकी ऊंचाई भी कम होती है और यह पौधा कहलाता है। प्रश्न नंबर दूसरा है, पौधा जिसका तना पतला होता है, जिसकी ऊंचाई अधिक होती है, यह पौधा कहलाता है। जैसे बेलपाती, तो इसकी भी ऊंचाई अधिक होती है। कुछ पौधे कहलाते हैं और कुछ पेड़ कहलाते हैं। अगला तीस, दूसरे नंबर, तीसरे नंबर का देखते हैं, पौधा जिसका तना मोटा होता है, पौधा जो किसी वस्तु या पेड़ का आधार लेकर बढ़ता है। अगला है दसवां प्रश्न, पेड़ पौधे हमें और हमारे पर्यावरण के लिए कैसे उपयोगी हैं, विस्तार से बताइए। तो हमने लिखा है पेड़ पौधे से हमें ऑक्सीजन प्राप्त होती है, जिससे हमारा पर्यावरण में शुद्धता बनी रहती है। पेड़ पौधे से हमें फल, सब्जियां और कई प्रकार की औषधियाँ प्राप्त होती हैं। इसलिए हमें पेड़ पौधों को काटना नहीं चाहिए, बल्कि हमें अत्यधिक मात्रा में पेड़ पौधों को रोपित भी करना चाहिए। तो बच्चों, आज हमने एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका पे कार्य किया है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अवश्य पसंद आएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। हम फिर मिलेंगे आगे के पाठों में, तब तक के लिए मेरा आपको नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।